नमस्कार, स्वागत है आपका मेरे YouTube channel पर। आज का हमारा विषय रहेगा कि बृहस्पति देव आगामी 20 नवंबर 2020 को राशि परिवर्तन करेंगे। ये बृहस्पति देव अब तक धनु राशि में चल रहे थे, राहु केतु एक्सेस में चल रहे थे, लेकिन अब ये ग्रह अपनी स्वयं की राशि से निकलकर शनिदेव की पहली राशि मकर राशि के अंदर प्रवेश कर जाएंगे। शनिदेव पहले से ही अपनी राशि के अंदर स्वग्रही होकर विराजमान चल रहे हैं, जो कि अपने आप में एक बहुत मजबूत स्थिति है। साथ ही साथ बृहस्पति वहां पर जाकर नीच के हो रहे हैं। तो सबसे पहले बात यह है कि एक ग्रह जो अब तक अपनी स्वयं राशि के अंदर था, अपनी घर में बैठा हुआ था, वही ये ग्रह अब अपनी राशि से तुरंत निकलकर नीच राशि में प्रवेश कर गया, यानी ग्रह के बल के अंदर कमी आ गई। जब ग्रह के बल के अंदर कमी आती है तो ग्रह के कारकत्वों में भी कमी आ जाती है, यानी बृहस्पति से संबंधित जो कारकत्व होते हैं उनमें कमी आती है। बृहस्पति धन का कारक है, बृहस्पति संतान देने का कारक है, बृहस्पति भाग्य का कारक, बृहस्पति कर्म का कारक और बृहस्पति लाभ का कारक, यानी जीवन के अंदर बहुत ज़्यादा मुख्य भूमिका निभाने वाला जो ग्रह है बृहस्पति, वो इन पांच मुख्य जगहों का कारक होता है। अब ऐसा कारक ग्रह जब ब्रह्मांड में नीच अवस्था में हो तो आपको इनसे संबंधित चीज़ों की प्राप्ति करने में प्रॉब्लम तो आएगी, यानी आने वाला समय एक इजी गोइंग स्थिति को नहीं दर्शा रहा, आप आसानी से इन चीज़ों की प्राप्ति नहीं कर पाएंगे। जिसमें सबसे पहले मैं बात करूंगा गुरु शनि के राजयोग की। जी हाँ, गुरु और शनि मिलकर एक राजयोग का निर्माण करते हैं, क्योंकि काल पुरुष की कुंडली में बृहस्पति भाग्य स्थान का मालिक है, शनि कर्म और लाभ का मालिक है, यानी गुरु और शनि दोनों मिलकर एक तरीके का राजयोग निर्माण करते हैं। ये राजयोग धनु राशि वालों से दूसरे घर में बना हुआ है। दूसरा घर कुटुंब स्थान, कुटुंब की ओर से, घर परिवार की ओर से पैसा मिलना, घर परिवार की ओर से सहयोग मिलना, घर परिवार के लोग आपको कोई पैसे दे सकते हैं या कहेंगे चलो हम आपको सहयोग करते हैं, आप कोई काम शुरू करो। साथ ही साथ दूसरा घर वाणी के लिए कहा जाता है। अगर आपकी वाणी अच्छी है, व्यवहार कुशलता अच्छी है, तो ही तो आप जीवन में अच्छा पैसा कमा पाएंगे, क्योंकि किसी भी कार्य क्षेत्र में कार्य करने के लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी होती है वाणी। अगर आपकी बोलचाल ठीक है, आप अच्छा इंप्रेशन दूसरों के ऊपर डाल सकते हैं, तो आप ज़रूर अच्छा व्यवसाय भी कर सकते हैं, व्यापार कर सकते हैं, अच्छा इंटरव्यू दे सकते हैं, सामने वाले को इम्प्रेस कर सकते हैं अपनी भाषा शैली से। अब ऐसा एक बृहस्पति और शनि का राजयोग आपके दूसरे घर में बन रहा है, यानी आप शनि जो कि कर्म कारक हैं, बृहस्पति कोष कारक हैं, पैसा देने वाले हैं, वहीं शनि काल है, बृहस्पति किसी चीज़ पे ब्लेसिंग्स देने का काम करते हैं। और बृहस्पति और शनि का दोहरा गोचर दूसरे घर में है, कुटुंब के लिए अच्छा है, कुटुंब वृद्धि कराएगा।
पैसे के लिहाज से अगर ये देखें कि बृहस्पति अगर दूसरे घर में हो, चाहे कुंडली कैसी भी हो या गोचर कैसा भी हो, तो कुछ शास्त्रों में लिखा हुआ है कारको भावनाशाय, कि कारक भाव का नाश करता है। इसका मतलब ये नहीं है कि ये आपको पैसा नहीं देगा, इसका मतलब ये है कि आपको पैसा तो देगा लेकिन परेशान करके देगा, पैसे को अटका के देगा, क्योंकि ये राजयोग में सम्मिलित है। तो बृहस्पति और शनि या राजयोग में सम्मिलित हैं तो आपको रिजल्ट अवश्य देंगे। गुरु यहाँ नीच के हैं, शनि कर रहे हैं गुरु का नीच भंग राजयोग। अब जो ग्रह नीच भंग राजयोग करता है उस पर अपने आप में एक जिम्मेवारी होती है कि भाई उसको अपने हिसाब से उसको चलना पड़ेगा। एक तो बृहस्पति शनि की राशि में, शनि स्वयं वहां है, यानी मकान का मालिक वहीं बैठा हुआ है। अब आप उसके यहाँ प्रवेश कर गए हो, नीच की अवस्था में हो, यानी जो चलेगा वो शनि के बारे चलेगा। आपको अनुशासन रखना पड़ेगा, अनुशासन नहीं रखेंगे, अपनी बात पर नहीं बने रहेंगे तो ये प्लेनेट आपको नुकसान भी दे जाएगा, क्योंकि शनि तो अपनी अवस्था में बहुत ज़्यादा मजबूत हैं और यहाँ पर बैठ के धन देने में सक्षम है। वहीं बृहस्पति अनुशासन भी देंगे, योग्यता भी देंगे, अच्छी वाणी भी देंगे, बोलचाल भी देंगे, घर परिवार से सहयोग भी दिलाएंगे। ये कॉम्बिनेशन भूमि, जमीन, जायदाद, वाहन, सुख आदि दिलाने में भी सक्षम है। यानी इस दौरान यदि आप ऐसा कोई कार्य करना चाहते हैं, कोई मकान लेना चाहते हैं, प्रॉपर्टी लेना चाहते हैं, रिनोवेशन कराना चाहते हैं, तो आपका हो जाएगा। आपके घर परिवार के लोग आपको सहयोग करेंगे। ऐसी स्थिति को मैं ये कह सकता हूँ कि ये एक पैतृक संपत्ति की प्राप्ति का भी एक योग है, क्योंकि बृहस्पति शनि एट्थ हाउस को देते हैं। कभी कभी व्यक्ति को ससुराल पक्ष की तरफ से भी सहयोग या अच्छा खासा पैसा इस दौरान मिल जाता है। अब बृहस्पति जैसा ग्रह जब धन भाव में नीच का हो गए, आपकी राशि का मालिक है, आपकी राशि से दूसरे घर में बैठा हुआ है, यानी आपको धन तो देगा, पैसा तो ये प्लेनेट अवश्य देगा, लेकिन थोड़ा परेशान करके देगा। वहीं बृहस्पति की दृष्टि जब छठे भाव पर आती है, आपको आपको अपने पैसे से अपने शत्रुओं से से भी बचा के रखना होगा। यानी शत्रु पक्ष कोशिश करेगा आपके पैसे को नुकसान पहुंचाने की, लेकिन आप अपनी बुद्धिमानी से, विवेक से, अपनी बोलचाल से शत्रु पक्ष को भी अपने काबू में यहाँ कर लेंगे। पैतृक संपत्ति से संबंधित लाभ मिलना, अचानक से धन का लाभ मिलना, ससुराल पक्ष से सहयोग मिलना, ऐसे कॉम्बिनेशंस भी यहाँ दिखाई दे रहे हैं। साथ ही साथ बृहस्पति की दृष्टि जब आपके कर्म भाव पर इस दौरान आएगी तो ये कर्म के लिए अच्छा है। कहीं ना कहीं धन का कर्म से संबंध, वाणी का कर्म से संबंध, बोलचाल का कर्म से संबंध, घर परिवार से जुड़े हुए काम, कुटुंब से जुड़े हुए काम का कर्म से संबंध बनता है। यानी कर्म भी होगा, बोलचाल भी अच्छी होगी, लोगों के ऊपर इंप्रेशन भी जमेगा, फायदा भी होगा। अब ये कॉम्बिनेशंस उन लोगों के लिए अच्छा है जो जीवन में बोलचाल से संबंधित कार्य करते हैं, टीचर होते हैं, वकील होते हैं, मैनेजमेंट का कार्य करते हैं, मोटिवेशनल स्पीकर्स होते हैं, वक्ता होते हैं, भाषण देने वाले होते हैं, नेता होते हैं, राजनेता होते हैं, मतलब जो लोग बहुत ज़्यादा बोलचाल का इस्तेमाल करते हैं कि जी हमारा तो काम सिर्फ यही है कि हम जितना ज़्यादा बोलेंगे, लोगों को समझाएंगे, चाहे मार्केटिंग के फील्ड के हों या कैसे भी हो, उन लोगों को इस दौरान बहुत अच्छा खासा लाभ ये बृहस्पति शनि से संबंधित राजयोग यहाँ देने वाला है। साथ ही साथ घबराने की जरूरत नहीं है, बृहस्पति यहाँ पे नीच के हुए हैं, लेकिन उस ग्रह को स्ट्रेंथ भी बराबर मिली है। एक तो आपकी राशि का मालिक है, दूसरा धन स्थान में बैठा है, तीसरा शनि उसका नीच भंग राजयोग भी करता है। बस अपने वर्ड, वर्ड जो वर्ड्स होते हैं, बोलना, बोलचाल, उस पर बहुत ज़्यादा आपको यहाँ ध्यान देना होगा कि मैं किसके सामने क्या बोल रहा हूँ और उस बोलने का इम्पैक्ट सामने के वाले के ऊपर कैसा आएगा, क्योंकि सारा का सारा दारमोदार आपकी बोलचाल पर दिखाई दे रहा है। जितना ज़्यादा आप अपने ऊपर संयम रखेंगे या अपने लिए वर्क करेंगे कि हाँ मैंने अपने काम के लिए बहुत वर्कआउट किया है, काम के लिए मैंने संघर्ष किया है, पूरा होमवर्क करके मैं अपना कार्य क्षेत्र में चलता हूँ, उतना ही आपको यहाँ लाभ मिलने वाला है। क्योंकि धनु राशि वालों के लिए ये कॉम्बिनेशन प्लेनेट भले ही नीच का हुआ हो, लेकिन ये प्लेनेट आपको निश्चित लाभ देगा। इसलिए संयम से काम करिएगा, आने वाला समय आपके लिए बहुत ज़्यादा बेहतर है। तो ये था धनु राशि वालों के लिए बृहस्पति अगर नीच के होंगे तो उनका रिजल्ट किस प्रकार का होगा। तो फिर से नए विषय के साथ आपके सामने हाजिर होऊंगा मैं, तब तक के लिए बने रहिएगा मेरे साथ। नमस्कार।